आइए हम प्रायश्चित के विषय को देखें और इसके सीमा के विषय में विचार करें। इस विषय की चर्चा आपको दी गई नोट के पृष्ठ संख्या 104 में मिलती है। और पहली बात हम ये करने जा रहे हैं कि जो मुद्दा इसमें शामिल है और जो मुद्दा इसमें शामिल नहीं है, उसे हम अलग करके देखेंगे। जब आप प्रायश्चित के सीमा के विषय को देखते हैं तो आपके मन में एक प्रश्न उठता है कि वास्तव में ये क्या है।
Well, let's at least begin to talk about the extent of the atonement issue.
जब हम प्रायश्चित के सीमा के विषय में बात करेंगे, हम चार अलग-अलग बातों का यहाँ पर उल्लेख करेंगे।
Uh, this discussion begins on page 104 of your notebook.
मुझे प्रायश्चित के सीमा के विषय को बोर्ड में लिखने दीजिए।
And the first thing that we need to do is to clarify uh, the issue that's involved and the issues that are not involved.
हम ख्रीस्त के प्रायश्चित के मूल्य या यथेष्टता के बारे बात कर सकते हैं, या इसके द्वारा क्या प्रदान किया जाता है इसके बारे बात कर सकते हैं, या इसका व्यवहारिक उपयोग क्या है इस पर चर्चा कर सकते हैं, या हम इसके अभिप्राय या इरादा के बारे भी बात कर सकते हैं।
Um, if you just look at the topic, the extent of the atonement, you might be asking yourself, well, what in the world is that all about? Well, there are some four different things that we might be referring to uh, when we talk about the extent of the atonement.
सबसे बुनियादी बात जिस पर अक्सर वाद विवाद होता है वो ये है कि क्या ये प्रायश्चित उन सभी लोगों के लिए है जो किसी भी समय इस धरती पे थे, या ये केवल चुने हुए लोगों के लिए ही है जो विश्वास करने के द्वारा ख्रीस्त में आते हैं।
And uh, let me just set these out on the board. Uh, the extent of the atonement. We could be talking about the value of Christ's atonement or its sufficiency.
अगर प्रायश्चित इसके मूल्य या यथेष्टता के बारे में है, तब ये प्रश्न उत्पन्न होता है कि क्या ये सभी लोगों के पापों को ढांकने के लिए प्रायश्चित यथेष्ट है या केवल चुने हुओं का पाप ढांकने के लिए ये यथेष्ट है।
We could be talking instead about uh, its offer. Uh, we could be talking about its application,
यहाँ प्रश्न ये भी उठ सकता है कि क्या प्रायश्चित सबके लिए है या केवल चुने गए लोगों के लिए है।
or we could be talking about its intention.
उसके बाद ये प्रश्न उठता है कि ख्रीस्त किसके लिए बलिदान दिया, क्या सबके लिए या केवल चुने हुओं के लिए?
Now, the most fundamental thing that's being debated here is whether the atonement covers everyone who ever lived or whether it only covers those who are the elect, those who come to faith in Jesus Christ.
इनमें से कौन सी बात सही है? मुझे लगता है कि हम में से सभी को ये मालूम है कि इस बहस में दो दृष्टिकोण हैं, सीमित प्रायश्चित और असीमित प्रायश्चित का दृष्टिकोण।
So, if the atonement is about the value or sufficiency of Christ's death, then the question is, is it sufficient to cover the sins of all people or only sufficient to cover the sins of the elect?
इनमें बहस किस बात की है? ख्रीस्त के प्रायश्चित के मूल्य पर या यथेष्टता पर?
Uh, here, the question would be, is the atonement offered to everyone or is it only offered to those who are the elect?
वास्तव में ऐसी बात नहीं है। दोनों पक्ष इसे स्वीकार करते हैं कि ख्रीस्त का प्रायश्चित रूपी बलिदान इतना बहुमूल्य और इतना यथेष्ट है कि ये सभी समय के सभी लोगों के सभी पापों को ढांक सकता है।
In this case, the issue would be, is the atonement applied to everyone or only to the elect?
And then here the question is, for whom did Christ intend to die?
चाहे आप सीमित प्रायश्चित का दृष्टिकोण रखते हैं या असीमित प्रायश्चित का, आप इस बात पर सहमत होते हैं, लेकिन इसे प्रदान किए जाने के बारे में क्या कहना है, इस पर भी दोनों पक्ष सहमत हैं और यह मानते हैं कि इसे सभी लोगों तक पहुंचाना चाहिए या सबको देना चाहिए।
Uh, everyone or only elect? Well, uh, which of these is it? Uh, as I think most, if not all of you are aware, the two main positions uh, in this debate are a limited atonement position and an unlimited atonement position. Uh, are those positions debating the value or the sufficiency?
इसके व्यवहारिक उपयोग के बारे में क्या कहना है, इस पर भी दोनों पक्ष सहमत हैं।
Actually, not. Both sides agree that Christ's sacrifice is of such great value, it is of such great sufficiency that it can cover the sins of everyone who ever lived.
चाहे आप सीमित प्रायश्चित का दृष्टिकोण रखते हैं या असीमित प्रायश्चित का, दोनों पक्ष इस, इस बात पर एक मत हैं कि ख्रीस्त का बलिदान का कार्य केवल उन लोगों पर लागू होता है जो इसे ग्रहण करते हैं।
Uh, and you say that whether you hold limited or unlimited atonement.
इस प्रकार से ये केवल उन चुने हुए लोगों पर कार्य करता है जो उसे ग्रहण करते हैं।
How about the offer? Well, again, this is not what's being debated because both sides agree that you should offer it to everyone.
हम यहाँ पर प्रायश्चित की यथेष्टता, उसे दिया जाना और उसकी व्यवहारिक उपयोगिता के बारे में बहस नहीं कर रहे हैं।
Uh, what about the application? Well, uh, here again, both sides agree. Uh, whether you hold limited or unlimited atonement, both agree that the work of Christ only gets applied to those who believe.
बहस का मूल मुद्दा है अभिप्राय या उद्देश्य या इरादा। ख्रीस्त के बलिदान का अभिप्राय क्या है? ख्रीस्त वास्तव में किसके लिए मरने का इरादा किया?
So it's only the elect who get the atonement applied to them.
मुद्दा ये है, लेकिन सिर्फ यही मात्र नहीं है।
Well, if we're not debating sufficiency, offer, or application, then we must be debating intention.
आप उस चार्ट को याद करें जिसे हमने कुछ समय पहले देखा था। उसमें हमने देखा कि एक ओर प्रायश्चित के उपाय दिए गए हैं और दूसरी ओर इसकी व्यवहारिकता का उपयोग दिया गया है।
For whom did Christ intend to die? That is the issue, but that's not all that there is to say. Because you remember the chart from a little bit ago?
यहाँ पर यह सवाल खड़ा होता है कि क्या केवल चुने हुओं के पापों की कीमत चुकाना परमेश्वर का अभिप्राय या इरादा है या सभी के पापों का?
We had on the one hand the provision of the atonement, and on the other hand, we had the application
क्या परमेश्वर प्रायश्चित का व्यवहारिक उपयोग केवल चुने हुए लोगों के लिए करना चाहता है या सभी के लिए?
of the atonement. And uh, so here the question would be, did God intend to pay for the sins of
ये हमारे लिए बिल्कुल स्पष्ट है क्योंकि हम इसे यहाँ पर देख चुके हैं और बहस इस पर नहीं है क्योंकि अगर परमेश्वर प्रायश्चित को सभी के उपयोग के लिए देने का अभिप्राय रखता है तो यह उसकी सार्वभौमिकता है जिस पर सीमित प्रायश्चित और असीमित प्रायश्चित दोनों पक्ष ही विश्वास नहीं करते हैं।
the elect only or of all? Did he intend to apply the atonement to the elect only or to all? Well, it's pretty clear. We've already met up with this back here.
इसलिए मुद्दा यह है कि ख्रीस्त किसका उद्धार करने का अभिप्राय या इरादा रखता है, या किसके पापों के लिए उसने कीमत चुकाया?
Uh, we know this is not what they are debating because if God intends to Apply the atonement to everyone, that's universalism. And neither unlimited nor limited atonement believes in universalism.
क्या केवल चुने हुए लोगों के लिए या सभी के पापों के लिए? क्योंकि हमें उद्धार के प्रबंध तथा उद्धार के लागू होने के बीच की भिन्नता मालूम है, इसलिए इस बात को हम समझते हैं कि हालाँकि ख्रीस्त ने सबके पापों के कीमत चुकाया, लेकिन ये बात ये इस बात की गारंटी नहीं देता है कि सभी लोग उद्धार पाएँगे।
So lo and behold, what this issue is about is for whom did Christ intend to provide salvation or pay for their sins? Did he intend to pay for the sins of the elect only? Or did he intend to pay for the sins of everyone? Now, because we understand the difference between the provision of the atonement and the application of the atonement, we understand that even if Christ paid for everyone's sins, that doesn't guarantee that everyone will be saved.
उसने सभी के पापों के लिए कीमत चुकाया और उद्धार केवल चुने हुए लोगों के लिए ही लागू किया। सीमित प्रायश्चित और असीमित प्रायश्चित दोनों पक्ष ही इस बात पर सहमत हैं कि उद्धार केवल चुने हुए लोगों के लिए ही लागू होता है।
He could pay for everyone's sins and apply that salvation only to the elect.
उनका बहस इस बात पर है कि ख्रीस्त के मरने की अभिप्राय या इरादा किसके लिए था या किसके पापों की कीमत चुकाने के लिए ख्रीस्त ने मरने की इच्छा की।
Uh, well, and both limited and unlimited atonement agree that it is only applied to the elect. So what they're debating is this: for whom did Christ intend to die, or if you would prefer,
इस विषय में कुछ अलग-अलग विचार हैं, जिनमें से पहला विचार है सीमित प्रायश्चित का दृष्टिकोण, जो आपके नोट के 105 पृष्ठ में मिलता है।
uh, whose sins did Christ intend to pay for?
इसमें ऐसा कहा गया है कि ख्रीस्त वास्तव में और निश्चित रूप से चुने हुए लोगों को उद्धार दिलाने के उद्देश्य से मरा।
Well, uh, okay, there's a couple of different major viewpoints on this, and uh, the first one is known as the limited atonement view, and this is listed for you on page 105.
उसकी मृत्यु का उद्देश्य सबके बदले में प्रतिस्थापन होने के लिए नहीं है। जो चुने हुए नहीं हैं उनके लिए भी इसमें कुछ फायदा की बात तो है, जैसे कि इस पृथ्वी पर रहने के दौरान आशीष प्राप्त करना।
Um, here, the view says Christ died for the purpose of actually and certainly saving the elect. His death was not intended as a substitute for everyone.
जो चुने हुए लोग नहीं हैं, परमेश्वर उनका न्याय तुरंत ही नहीं करता है।
There are, of course, certain side benefits for the non-elect, such as blessings while we're on earth.
कई मामलों में अविश्वासी लोग बहुत लंबे समय के लिए आनंदमय जीवन बिताते हैं।
Uh, God doesn't judge us, judge them, I should say, the non-elect, as quickly as he might.
खैर जो भी हो, जो लोग चुने हुए नहीं हैं उनके लिए प्रायश्चित करने का अभिप्राय ख्रीस्त का कभी भी नहीं था।
Elect non-believers live out, in many cases, a very long and enjoyable life. But nonetheless, Christ never intended to make an atonement for the non-elect.
आप में से जितने भी काल्विनवाद या कैल्विनिज्म से परिचित हैं, आपको मालूम है कि पारंपरिक काल्विनवाद सीमित प्रायश्चित के दृष्टिकोण से सहमत है।
Now, uh, some of you who are familiar with Calvinism uh, understand that a traditional or a very typical Calvinistic position holds to a limited atonement.
पूर्ण भ्रष्टता, बिना शर्त के चुनाव, सीमित प्रायश्चित, अदम्य अनुग्रह और संतों की दृढ़ता, इन सारी बातों को आप काल्विनवाद में पाते हैं।
It holds to total depravity, unconditional election, limited atonement, irresistible grace, and perseverance of the saints.
कुछ लोग हैं जो सोचते हैं कि अगर आप काल्विनवाद को मानते हैं तो आपके पास सीमित प्रायश्चित को मानने के अलावा और कोई विकल्प नहीं है।
That's the tulip that you sometimes hear. Now, there's some people who think that if you are a Calvinist, you have no choice but to hold limited atonement.
हम में से जो काल्विनवाद को मानने वाले हैं वे इस बात से असहमत हैं, लेकिन कुछ समय के लिए आइए इस मुद्दे को अलग रखें कि काल्विनवाद मानने के कारण आपको असीमित प्रायश्चित के विपरीत सीमित प्रायश्चित के समर्थक होना पड़ेगा।
There are some of us who are Calvinists who disagree with that. Uh, but let's put that issue aside for a while. Uh, what issue? Whether you, as a Calvinist, have to be a proponent of limited atonement as opposed to unlimited, and let's just look at the arguments and evidence.
आ, और आइए हम कुछ तर्क और प्रमाणों की जांच करें। सीमित प्रायश्चित के समर्थकों के द्वारा बहुत सी बातों को कहा जाता है।
So here, here goes.
पहली बात ये कही जाती है कि जो कुछ भी परमेश्वर करना चाहता है आ, वो काम रुकता नहीं है।
There are a number of things that are used by limited atonement uh, proponents.
जो कुछ भी परमेश्वर करने की अभिप्राय या इरादा करता है उसे पूरा होना ही है।
And uh, the first thing is to say whatever God intends to do
अगर असीमित अनुग्रह परमेश्वर का अभिप्राय हुआ होता तो वो उस उद्देश्य को पूरा करता।
can't be thwarted. He can't be kept from doing it. Whatever he intends to do has to come to pass.
निस्संदेह परमेश्वर ने अगर असीमित प्रायश्चित का उद्देश्य को पूरा किया होता तो सभी लोग उद्धार प्राप्त करते, लेकिन सभी मनुष्य उद्धार प्राप्त नहीं किए हैं।
And if unlimited atonement was what God intended to do, well, then he would have accomplished that purpose.
इसलिए सभी मनुष्य के लिए ख्रीस्त की मृत्यु परमेश्वर की अभिप्राय नहीं है।
But of course, if he accomplished the purpose of unlimited atonement, then everyone would be saved.
इस तर्क के मूल विषय को बताने के लिए मैं इसे जल्दी से आपके सामने रखा। अब मैं इसे दोहराना चाहूँगा।
But not everyone is saved, so God must not have intended
तर्क ये कहता है कि परमेश्वर जो भी करने का इरादा या अभिप्राय रखता है उसे करने से उसे रोका नहीं जा सकता है।
Christ to die for everyone. Let me repeat this. That I just went through this argument quickly the first time to get the basic idea.
अगर वो कुछ करना चाहता है तो उसे पूरा होना ही है।
Uh, the argument begins by saying whatever God intends to do, he cannot be kept from doing.
अगर परमेश्वर का अभिप्राय या इरादा असीमित प्रायश्चित के दृष्टिकोण के अनुरूप सभी के पापों के लिए कीमत चुकाना होता तो उसका ये अभिप्राय को पूरा होने से रोका नहीं जा सकता था।
He can't be thwarted. Uh, if he wants to do something, it has to come to pass. Well, all right, if God intended to do what the unlimited atonement position says, namely pay for everyone,
लेकिन अवश्य ही अगर असीमित प्रायश्चित के समर्थन में कहे गए बातों के अनुरूप परमेश्वर का अभिप्राय हुआ होता तो इसका ये अर्थ निकलता है कि सभी लोग उद्धार प्राप्त किए होते।
well, his intent couldn't be kept from happening. But of course, if God intended what unlimited atonement position says,
लेकिन हमें मालूम है कि सभी लोग उद्धार प्राप्त नहीं किए हैं, इसलिए सभी के पापों के लिए ख्रीस्त की मृत्यु परमेश्वर का अभिप्राय नहीं हो सकता है।
well, then that would mean that everyone gets saved. But we know that not everyone gets saved, so God must not have intended that Christ die for the sins of everyone.
दूसरा तर्क ख्रीस्त के छुटकारे के कार्य को संबोधित करता है।
A second argument
इस तर्क में ये कहा गया है कि ख्रीस्त सिर्फ इस बात के लिए नहीं मरा कि वो किसी के लिए उद्धार के संभावना के लिए प्रबंध करे।
uh, appeals to Christ's work of redemption. And this argument says Christ did not
वास्तव में ख्रीस्त लोगों को बचाने के लिए मरा।
die merely to provide the possibility
मैं इसे दोहराना चाहूँगा, ख्रीस्त सिर्फ इस बात के लिए नहीं मरा कि वो लोगों के लिए उद्धार की संभावना के लिए प्रबंध करे।
that someone might be saved. Christ actually died to save people.
वास्तव में ख्रीस्त पुरुष तथा स्त्री दोनों को छुटकारा दिलाने के लिए मरा।
Uh, repeat, Christ did not die merely to provide the possibility that people could get saved.
लेकिन वो अगर वास्तव में लोगों को छुटकारा दिलाने के लिए मरा तो परमेश्वर का अभिप्राय असीमित प्रायश्चित नहीं हो सकता है, क्योंकि सभी लोग छुटकारा प्राप्त नहीं करते हैं।
He actually died to redeem uh, men and women. But if he actually died to redeem people,
तीतुस का दूसरा अध्याय और उसके चौदह पद में इस विषय को कुछ हद तक संबोधित संबोधित किया गया है।
then unlimited atonement can't be what God had in mind, since not everyone gets redeemed.
यहाँ ऐसा लिखा है कि ख्रीस्त के द्वारा उद्धार का कार्य इस अभिप्राय या उद्देश्य को पूरा करने के लिए किया गया ताकि छुटकारा पाए हुए सभी लोग ऐसे लोग हों जो कि शुद्ध किए गए हों।
Uh, Titus 2.14 is sometimes appealed to here. Uh, and the way this verse is used is to say that the work of redemption, Christ's work of redemption, was done with the intent or the purpose of fulfilling that act so that the people redeemed, all the people redeemed, would also be the people who are purified, to use the terminology that Titus 2.14 uses.
लेकिन ये तो केवल चुने हुओं के लिए लागू होता है, क्योंकि जो चुने नहीं गए हैं वे शुद्ध नहीं हैं। जो चुने नहीं गए हैं वे छुटकारा नहीं पाते हैं और वे शुद्ध नहीं हैं। इसलिए जब पौलुस ये कहता है कि ख्रीस्त परमेश्वर के लोगों को छुटकारा दिलाने तथा शुद्ध करने के उद्देश्य से मरा, तब इसका मतलब यह निकलता है कि वो उन सीमित लोगों के लिए मरा जो उद्धार प्राप्त करते हैं।
But of course, this can only apply to the elect. The non-elect are not purified. Non-elect don't get redeemed and they don't get purified.
इसके निष्कर्ष में हम कह सकते हैं कि सीमित प्रायश्चित सही है।
So when Paul says that Christ died with the purpose of redeeming and purifying a people of God, then that must mean that he only dies for those who get saved.
इब्रानियों नौ अध्याय का बारह पद को इसके समर्थन में इस्तेमाल किया गया है और इसके साथ ही प्रकाशित वाक्य उसके पाँचवें अध्याय के नौ पद भी इसके समर्थन में ही उपयोग किया गया है।
Hence, limited atonement must be right. Uh, to support this point, Hebrews 9:12 is also used,
अब जाने से पहले एक और तर्क को हम देखेंगे। इन सारी बातों को सुनने के बाद आप यह आ, कह सकते हैं कि अगर ख्रीस्त सचमुच केवल,
and Revelation chapter 5 and verse 9 is also appealed to. Well,
यद्यपि हम एक परोपकारी परियोजना में संलग्न हैं, आपका दान टीवीएस सेवकाई के बुलाहट को पूरा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हम आपके उदार समर्थन और सहयोग पर भरोसा करते हैं। विस्तृत जानकारी के लिए कृपया www.tvseminary.com पर जाएं। चुने हुओं के पापों की कीमत चुकाने का अभिप्राय या इरादा रखता है, तो हमारे लिए सभी को सुसमाचार सुनाना कैसे न्यायसंगत हो सकता है?
well, one more line of argument before I let you go. Uh, having heard all of this, you might be inclined to say, Look, if Christ only intended to pay for the sins of the elect, then how can it be legitimate for us to offer the gospel to everyone?
अगर उसने सभी के पापों के लिए कीमत नहीं चुकाया है तो जब हम किसी को या आ, सभी को सुसमाचार सुनाते हैं तो हमें अपनी मुँह की खानी पड़ेगी और इस बात को स्वीकारना होगा कि सुसमाचार की सार्वभौमिकता या सार्वभौमिक बुलाहट सच नहीं है।
If he didn't pay for everyone's sin, then when we give the gospel to anyone and everyone, we're really off base.
सीमित प्रायश्चित दृष्टिकोण के समर्थक इस तर्क को समझते हुए ये कहते हैं कि हाँ, जितनों के लिए कीमत चुकाया गया है उससे कहीं ज़्यादा लोगों को हम सुसमाचार बांट रहे हैं।
That universal call to salvation must not be genuine. Well, uh, the limited atonement holder understands that argument and comes back and says, well, uh, I know that we're offering salvation to more people than we're actually paid for, but let me explain to you why it's okay to do that.
मैं इस पर आपसे विस्तार से चर्चा करना चाहूँगा और बताऊँगा कि क्यों ये सही है। सीमित प्रायश्चित के दृष्टिकोण के समर्थक ये कह सकता है कि सभी को सुसमाचार सुनाने के वैधता के बारे में पाँच बातों को मैं रखना चाहूँगा।
And the limited atonement defender says there are five senses in which it's legitimate to offer the gospel to everyone.
पहली बात यह है कि मनुष्य मात्र होने के कारण कौन चुने हुए हैं ये पता लगाना संभव नहीं है, इसलिए सभी को सुसमाचार सुनाना चाहिए।
In the first place, no, no mere human being knows who the elect are.
अगर चुने हुए लोगों के माथे पर चुने गए के चिन्ह स्वरूप अगर अक्षर च लिखा हुआ होता तो केवल उसे ही सुसमाचार सुनाया जा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं होता है।
So if the elect went around with a gigantic E stamped on their forehead, we would only offer the gospel to them and we wouldn't bother with anyone else.
हमें नहीं मालूम कि कौन चुने गए हैं, इसलिए हमें सबको सुसमाचार सुनाना है।
But that's not what happens. So you have to offer it to everyone since we don't know who the elect are.
दूसरी बात, ख्रीस्त की ये आज्ञा है कि सभी लोगों को सुसमाचार सुनाया जाए।
Secondly, Christ commanded that the gospel be preached to everyone.
मरकुस 16 अध्याय के 15 पद, जो कि मत्ती 28 के समानांतर में हमें मिलता है।
Mark 16, 15, parallel Matthew 28.
तीसरी बात, यद्यपि सभी लोग छुटकारा पाने के लिए चुने नहीं गए हैं, फिर भी परमेश्वर यह चाहता है कि सभी लोग छुटकारा प्राप्त करें।
Third, God's, God's wish is that everybody would be saved, even though he hasn't chosen everyone to be saved.
इसलिए अगर आप इस बात पर विश्वास करते हैं कि ख्रीस्त की अभिप्राय केवल चुने हुओं के लिए कीमत चुकाने का है, फिर भी आपको सभी को सुसमाचार सुनाने की आवश्यकता है, क्योंकि सुसमाचार परमेश्वर की इस इच्छा को प्रकट करता है कि सभी लोगों को छुटकारा प्राप्त हो।
And so even if you believe that Christ only intended to pay for the sins of the elect, you should still offer the gospel to everyone because the gospel expresses God's wish or his desire that everyone would be saved, and he really does wish that.
हकीकत में परमेश्वर की इच्छा यही है। इसलिए सभी लोगों से यह कहने में कोई गलती नहीं है कि ख्रीस्त ने आपके लिए क्या किया है और आप उस मुफ्त के उपहार को ग्रहण करें।
So there's nothing wrong with telling people, here's what Christ has done, and you should accept his gift.
चौथी बात जो सभी को सुसमाचार सुनाए जाने को वैध ठहराता है वह ये है, जैसा कि परमेश्वर की नैतिक व्यवस्था का पालन करना सभी की जिम्मेदारी है, वैसे ही ख्रीस्त के प्रायश्चित में भरोसा करना सभी की जिम्मेदारी है।
Well, a fourth reason uh, that it is legitimate to offer the gospel to everyone is that it is everyone's duty to trust in Christ, to trust in the Atonement, just as it's everyone's duty to obey God's moral law.
हमें मालूम है कि ऐसे बहुत से लोग हैं जो पवित्र शास्त्र में लिखे गए परमेश्वर के नैतिक व्यवस्था को नहीं मानते हैं।
Now, we know that there are a lot of people who don't obey God's moral law as revealed in Scripture, but that doesn't mean that they aren't obligated to do it.
इसका ये मतलब नहीं निकलता है कि वे इसे पालन करने के लिए बाध्य नहीं हैं। ठीक उसी प्रकार से बहुत से लोग ऐसे हैं जो सुसमाचार को सुनकर भी ग्रहण नहीं करते हैं।
Similarly, uh, the fact that not everyone responds to the gospel doesn't mean that they aren't obligated to accept Christ.
इसका ये मतलब नहीं है कि वे ख्रीष्ट को ग्रहण करने के लिए बाध्य नहीं हैं।
Uh, they are obligated, but there's no chance that they will turn to Christ if they don't know what Christ has done and they don't know that they're supposed to accept Christ.
ये उनकी जिम्मेदारी है कि ख्रीष्ट को वे ग्रहण करें, लेकिन उनका ख्रीष्ट को ग्रहण करने का कोई संभावना नहीं होगा अगर उन्हें ये मालूम न हो कि ख्रीष्ट ने क्या-क्या किया है और उन्हें ये सब मालूम अगर न हो कि उन्हें ख्रीष्ट को ग्रहण करना चाहिए।
So you need to give them the gospel because they are obligated to obey it, even if they reject it when they hear it. Well, and the final point that is made as to why offer of salvation to everyone is appropriate is that when the non-elect reject the gospel, they don't do so because God forces them to reject Christ.
इसलिए आपको उन्हें सुसमाचार सुनाने की आवश्यकता है ताकि उन्हें ये सारी बातें मालूम हो, क्योंकि यद्यपि वे इसे नहीं मानते हैं, फिर भी जब वे इसे सुनते हैं, इसे ग्रहण करने के लिए वे बाध्य हैं। सभी को सुसमाचार सुनाने की अनिवार्यता पर अंतिम बात यह है कि जब वे लोग जो चुने नहीं गए हैं सुसमाचार को अस्वीकार करते हैं, इसमें परमेश्वर उन्हें ऐसा करने के लिए दबाव नहीं डालता है।
Uh, they reject Christ of their own free will. And when they do that, they show that they do deserve the judgment that God is going to mete out upon them. So uh, it's one thing if the gospel were given and God brought sinners kicking and screaming against their will to accept Christ, but he doesn't do that.
वे अपनी स्वतंत्र इच्छा के आधार पर ख्रीष्ट को अस्वीकार करते हैं और जब वे ऐसा करते हैं, वे दर्शाते हैं कि वे न्याय किए जाने के लायक हैं जो परमेश्वर उन पर करेगा।
Instead, the gospel is given
वो एक बात होगी अगर परमेश्वर सुसमाचार देने के बाद हमें ज़बरदस्ती दबाव डालकर हमें उसे ग्रहण करने को लगाता, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, बल्कि सुसमाचार दिया गया और लोगों को अपना निर्णय लेना है।
and they have to make a decision. When the non-elect decide not to accept Christ, that shows that they deserve the judgment that they get for rejecting Christ. So in all of these ways, even though limited atonement believes that Christ only paid for the sins of some,
जब वे जो चुने नहीं गए हैं ख्रीष्ट को स्वीकार न करने का निर्णय लेते हैं, वे ये दर्शाते हैं कि ख्रीष्ट को नकारने के कारण वे न्याय तथा दंड पाने के लायक हैं।
it's still proper to give the gospel to everyone.
इन सारी बातों में अगर सीमित प्रायश्चित के दृष्टिकोण रखने वाले ये मानते हैं कि ख्रीष्ट की मृत्यु केवल चुने हुओं के पाप की कीमत चुकाने के लिए हुआ, फिर भी ये उचित है कि सभी को सुसमाचार सुनाया जाए।